दोस्ता एक बहुत ही कॉमन डिफरेंस है जो अक्सर मैंने अपने पिछले 20 सालों में लोगों को जब अंग्रेजी बोलना सिखाया है तो गलत बोलते हुए देखाया है इवन कभी भी कुछ भी बोला जा सकता है लेकिन यहीं हम तोड़ा तोड़ा सिखते रहें और अपनी जो थोड़ी बहुत मिस्टेक्स हम कर रहें उन्हें हम करेक्ट करते रहें तो इसमें कोई बुराई भी नहीं है एक बहुत ही कॉमन चीज है कि हम तयार होने के लिए क्या यूज करें, क्या हम गेट ड्रेस्ट यूज करें, या हम गेट रिडी यूज करें, कौन सा वर्ट हमें यूज कब करना चाहिए, आज के इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने भी वाला हूँ, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो बनाता रहता हूँ, जो कि आपके लिए जरूरी है, आइट प्रडूज करते हैं या फिर आप उसमें मिस्टेक कर सकते हैं, तो गेट रेडी और गेट ब्रेस्ट, तो अनों में क्या अंतर है, दोस्तों, जब कभी भी हम कपड़े पहन कर तयार होते हैं, तो उसे हम get dressed कहते हैं, जैसे नहाने के बाद आप कपड़े पहनते हैं, you get dressed, लेकिन get ready, आप किसी भी चीज के लिए तयार होने को कह सकते हैं, पार्टी के लिए तो आप कपड़े तो पहनते ही हैं, लेकिन you get ready for the party, जैसे, in fact, यदि आपकी engagement है, आप तयार हुए वे बैठे हैं, और इधर से लड़की वाले आगए, तो फिर तयार तो आप पहले से हुए बैठे हैं, you are already dressed, घर वाले आपसे कहेंगे get ready for the engagement, आपने पेपर में अच्छा नहीं किया, और आप result लेकर आयो खराब, तो मम्मी कहेंगी बैठा तू तयार हो जाओ पिटने के लिए, get ready for the punishment, अब get dressed थोड़ी बोलेंगी, कि तयार हो जाओ, कपड़े पैन के आजा, पिटाई होगी ते ही, बलकि पिटाई के जमें तो even कपड़े उतरेंगे, क्योंकि रेंटा तभी अच्छे से चलेगा, तो get ready अलग है, get dressed अलग है, आप सोची, आपका interview है, of course interview को लिए आप dressed होकर तो वहाँ पहुचेंगे, लेकिन जब आप से पहले दो तीन candidate जा चुके होंगे और आपका number आने वाला होगा, तो फिर आपको एक reminder दिया जाएगा, get ready for your turn, get ready for your turn, get ready for your interview, जैसे मैं तो तयार रह जाता ही हूं, लेकिन हमारे साथ में जो हमारे camera man है, जो हमारे producer भी है, director भी है, Mr. SP आलव, वो मुझसे करते हैं, सार वीडियो शूट के लिए ready हो जाए तो get dressed नहीं, चुकि मैं तो एक ही dress भी बहुत सारी वीडियो बना देता हूं, I don't have time every day, हर रोज तो मेरे पास time नहीं ह जाता हूं, जाए दिन भी, क्योंकि मुझे इंग्लिश बोलना सिखाना है आपको, रैसे वगारे पर भी मेरा तो बहुत जाता ध्यान नहीं है, so I get ready for shoot, I get ready for shoot, I don't get dressed, I don't get dressed, मैं तयार नहीं होता, तयार तो मैं सुबह को जब नहाता हूं, I always get dressed, so when do you get dressed, अब तयार कपड सारा दिन, सारा दिन कपड़ी वदलते रहते हूं, लेकिन जब कभी भी कोई खास इवेंट होता है, meeting है, meeting के लिए त्यार वजाओ, get ready for the meeting, get ready for the class, get ready for the practice, get ready for your performance, get ready for the dance, get ready for the punishment, get ready to pay the fine, so get ready, बिल्कुल लगे, get dressed, जब कभी भी हम कपड़े पहनेंगे, नह के तयार होना, get dressed you get dressed generally in the morning, you get dressed for the party, parties के लिए, हाँ, of course, जब जीवन में अलग-अलग occasions होंगे, you get dressed, लेकिन वैसे ही, किसी भी चीच के लिए त्यार हो जाना, teacher आ गई है, त्यार हो जाओ पढ़ने के लिए tuition, get ready for your tuition, तो मुझे उम्मीद है कि आपने इसे अच्छे सी उसकरना सीख लिया यदि आपने इसे सीख लिया और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो यह गलत बाल है, इसे अभी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए, और इस वीडियो को दूसरों के साथ शेयर भी कीजिए, आप इसे Facebook, Instagram या फिर WhatsApp पर शेयर कर सकते हैं, आप अपने स्टेटर स्पे इसे लगा सकते हैं, ताकि ज्यादा तर लोगों को आप विशेक संके इस चैनल के बारे में पता चल जाएगी, मिलते हैं आप से फिर एक नई वीडियो के साथ, तैंक यू